अपने को दे रखा है कि यह का ओर्गन पाइप है जो कि ओपन भी हो सकता है और प्लोज भी हो सकता है और 99 सेंटिमेटर लेंथ है उसका और उस ओर्गन पाइप में स्टैंडिंग वेफ सेट अप किया गया और उस इक्वेशन ऑफ इस गिवन बाइप लॉंगिट्यूडन डिस्पेसमेंट उस च्टैंडिंग वेफ का लॉंगिट्यूडन डिस्पेसमेंट का इक्वेशन दे रखा है अपने को इस तरह से और वर वाई इस मेजर्ट फोम दे तॉप वाई कुछ इस डियाग्राम में मतलब जैसे इस डिरेक्शन में अपना पॉजिटिव एजियूम किया गया है और टी सेकेंड में और अपने को वन सेंटीमेटर एंड करेक्शन दे रखा है और यह दे रखा है कि एंड करेक्शन जो अप्रॉक्सिमेटली है 0.3 टाइम से डायमेटर ओफ दे ट्यूब का तो और एक मोल के इकवल होता है मतलब अगर एंटीपी कंडिशन से 22.4 लीटर वॉल्यूम में एक मोल आफ एयर रहता है तो अगर इसे अपन देखें जो अपने को एंड करेक्शन दे रखा है वो कितना दे रखा है वो वन सेंटीमेटर दे रखा है एंड करेक्शन अपने को वन सेंटीमेटर दे रखा है तो क्या हो जाएगा जैसे कि इसके एक औरइंग एंड करेक्शन अप्रोक्सिमित्ली इककल टू तो 0.3 ताइम से 2 तू तो 0.3 ताइम से डायमेटर इकक्ल टू वन हो जाएगा तो ड अपना हो से बैसिकली 10 भाइ फिर, volume of the tube हो जाएगा, pi d square by 4 times l equal to pi by 4, d upon 10 by 3 निकाली लिये थे, 10 by 3 का whole square और l अपना हो जाएगा, 100 cm, यह total volume हो गया, इतना cm3, यह अपना total volume हो गया, और अपन जानते हैं कि 22.4 liters of volumes में एक mole of air होता है, at NTP, तो अपन अगर इस volume को, और अपना tube जो है, वो NTP पे है, तो इस volume को अगर अपन 22.4 liters से divide कर दें, तो अपना number of moles आ जाएगा, into 22.3, यह क्या हो जाएगा, equal to 10pi divided by, यह basically 3 हो गया आप है, यह वाला 3 जो है, 3 square था, divided by 36, times 22.4, यह अपना number of moles है, और यह अपना answer जाएगा, जाएगागार !